हेलो एवरीवन, स्वागत करता हूं दोस्तों आप सभी का Enormous Learning पे। मैं Rohit वर्मा हाजिर हूं आज कुछ दिनों के बाद आपके बीच। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपके कुछ सेकंड्स लेना चाहूँगा, जिसमें मैं बता दूं कि जो मेन चैनल है जिस पे Enormous Learning करके, वो थोड़ा हैकिंग से सफ़र कर रहा था, जिस वजह से आपको बहुत टाइम से वीडियो प्रोवाइड नहीं करवा सका। इसी को मद्देनज़र रखते हुए मैंने एक बैकअप चैनल बनाया है ताकि इन फ्यूचर मेन चैनल को कुछ हो जाए तो मेरा कोई भी सोर्स, कोई तो सोर्स रहे, ठीक है, आपके साथ कनेक्ट होने का, जुड़ने का, और आप भी अगर तैयारी कर रहे हैं तो आप भी कंटिन्यूटी में रह सकें। सो न्यू चैनल जो है उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, उसको भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आज के वीडियो की तरफ चलते हैं। तो ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, who was the only Sikh president of India? एकमात्र, भारत के एकमात्र सिख राष्ट्रपति जो हैं वो कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने दिए रहे हैं, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, 5 से 10 सेकंड के अंदर अंदर आंसर देते जाना सभी दोस्तों को। ओके, जो पहले और एकमात्र सिख रहे हैं, ठीक है, सिख के प्रेसिडेंट रहे हैं, वो रहे हैं ज्ञानी जैल सिंह, ठीक है, ज्ञानी जैल सिंह रहे हैं। इनका टाइम पीरियड जो है बता दूं आपको 1982, सॉरी, 1982 से 87 तक है, ठीक है, 1982 टू 87 तक का इनका टाइम पीरियड है। और जो ब्लू स्टार ऑपरेशन करके हुआ था, ठीक है, वो इन्हीं के टाइम पीरियड में हुआ था, इन्हीं की प्रेसिडेंसी के अंदर हुआ था। ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के थे प्रेसिडेंट और सेवन्थ प्रेसिडेंट थे इंडिया के, ठीक है। इनकी प्रेसिडेंसी को ऑपरेशन ब्लू स्टार, इंदिरा गांधी की हत्या और, अ, 1984 में सिख विरोधी दंगों के रूप में चिन्हित भी किया गया था ज्ञानी जैल सिंह को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, which city hosted the first ever Asian Games? किस शहर ने पहली बार एशियाई खेलों की मेजबानी की? फर्स्टली इंडिया में सबसे पहले जो एशियन गेम्स हुए थे वो कौन से शहर में हुए थे? और इसका सही जवाब जो है वो है new Delhi. New Delhi is the right answer. ये वर्ल्ड वार सेकंड के बाद की बात है, ठीक है, वर्ल्ड वार सेकंड के बाद की बात, 1951 में ये हुए थे, ठीक है। 1951 is the date when they are held. 1951 में ये हुए थे और कहाँ हुए थे? न्यू दिल्ली में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है, which Indian prime minister held the shortest term in office? किस भारतीय प्रधानमंत्री कार्यालय में सबसे छोटा कार्यकाल रखा? मतलब कि सबसे कम टाइम के लिए कौन से प्रधानमंत्री बने थे, कार्यालय जिनका टाइम पीरियड जो था वो सबसे कम था।
और इसका जो सही जवाब है वो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी जी के साथ। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। और इनको कितने दिन के लिए रखा गया था? केवल थर्टीन डेज, ओनली तेरह दिनों के लिए, ठीक है। तेरह दिनों के लिए थे ये कार्यालय में। और ये बात कब की है? 1966 की, 1966, ओ सॉरी 1996 की, माय मिस्टेक, 1996 की बात है, ठीक है। अगर आप देखिए गूगल पे अगर आप सर्च करेंगे वहाँ राजीव गांधी भी शो करेंगे, बट मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा कि जो आप डाटा देखते हैं गूगल पे, गूगल पे हमेशा एक्यूरेसी नहीं दिखाया जाता है, ओल्ड डाटा भी होता है जो कि पुराना डाटा, ठीक है। मैं पहले भी ये चीज़ डिस्कस कर चुका हूँ। सो डाटा जब देखें, कोई भी विकीपीडिया देखें तो उसकी डेट देख लें कि ये पब्लिश किस डेट को हुआ है, ठीक है, और सोर्स ट्राई करें कि ऑफिशियल सोर्स हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, When and where did Indian win the first cricket world cup? Bharat ने पहला क्रिकेट विश्व कप कब और कहां जीता था? इंडिया ने पहला और पहला और हाँ कब और कहां जो है वर्ल्ड कप जीता था, पहला वर्ल्ड कप, और ये जीता था लंदन में, ठीक है, 1983। ऑप्शन ए जो आपका बिल्कुल सही आंसर है, 1983 at Lord's stadium in London, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, और ये जो मैच है ये हुआ किन किन टीम्स के बीच में था? इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच में हुआ था, ठीक है, इंडिया और वेस्ट इंडीज के बीच हुआ था ये मैच, और 43 रन के साथ इंडिया ने इस मैच को जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, क्वेश्चन नंबर है fifth, in which year was Rashtrapati Bhavan built? Rashtrapati Bhavan का निर्माण किस वर्ष किया गया था? राष्ट्रपति भवन, बहुत बढ़िया, राष्ट्रपति भवन का जो निर्माण है वो किया गया था 1929। ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही जवाब है, और इसकी स्टार्टिंग हुई थी अप्रॉक्सीमेटली 1912 के करीब करीब, ठीक है। सर एडविन लुइथ करके थे, उनके द्वारा की गई थी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है sixth, who was India's first female playback singer? Bharat की पहली महिला पार्श्व गायिका कौन थी? प्लेबैक सिंगर होते हैं ना जो बैक साइड पे होके गाते हैं, बैक स्टेज गाते हैं, वह कौन थे? Question number sixth, well done. और राइट आंसर जो है इसका वो है राजकुमारी दुबे। ऑप्शन ए जो है, ऑप्शन ए के साथ चल रहे सभी दोस्तों का आंसर जो है वो बिल्कुल सही है। Option A is the right answer. और ये कहाँ से बिलोंग करते थे? ये बिलोंग करते थे उत्तर प्रदेश से, यूपी के रहने वाले थे, ठीक है। और इनका निधन हुआ था I think yes approximately 2000 में ही हुआ था, 2000 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है seventh, who is the only spiritual personality to be awarded the Bharat Ratna, the highest civilian award in India? Bharat में सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित होने वाले एकमात्र आध्यात्मिक व्यक्ति कौन थे? आध्यात्मिक व्यक्ति, स्पिरिचुअल, ठीक है, वह कौन से थे जिनको भारत रत्न से अवार्डेड किया गया है?
बहुत बढ़िया। और इसका आंसर जो है वो आएगा मदर टेरेसा के साथ। Option number A is the right answer. Question number seventh और option number A is the right answer. Next question है आपके लिए, क्वेश्चन नंबर है eighth, where is the largest Hindu temple in the world? पूरे विश्व में सबसे बड़ा हिंदू मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? विश्व की बात की जा रही है, वर्ल्ड की। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए हमेशा, मैं हमेशा बोलता हूँ वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल जो है वो कौन सी जगह पे है? वेल डन, वेल डन। और सबसे जो बड़ा टेम्पल है वो है कंबोडिया में, एनगोर वाट में, ठीक है, कंबोडिया करके देश है, उसमें ये हिंदू टेम्पल जो है ये स्थित है। और ये बनाया गया था ट्वेल्थ सेंचुरी में, ठीक है, ट्वेल्थ सेंचुरी में बनाया गया टेम्पल है ये। और 162 हेक्टर्स में इस टेम्पल ने जगह जो है कवर की हुई है, इतना बड़ा ये है। और सूर्यवर्मन सेकंड द्वारा ये बनाया गया था, सूर्यवर्मन सेकंड द्वारा, ठीक है, इनके द्वारा ये टेम्पल बनाया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, how many times has India won the hockey world cup? Bharat ने कितनी बार हॉकी विश्व कप जीता है? आपको पता होगा भारत की, इंडिया की नेशनल गेम जो है वो हॉकी है, ठीक है, और हॉकी में वर्ल्ड कप में कितनी बार जो है इंडिया जीता हुआ है? वेरी नाइस, आप सभी भी आंसर देते जाइए, साथ साथ में कमेंट करते जाइए, अपने व्यूज़ बताते जाइए। वेरी नाइस, वेरी नाइस। और इसका सही जवाब जो है वो है वंस, एक बार जीता है, और वो भी किससे जीता है? वो जीता है पाकिस्तान से, ठीक है, एक ही बार जीते हैं, एक ही बार पाकिस्तान के साथ मैच लगा है वर्ल्ड कप में फाइनल, और वो इंडिया ने जीता है, ठीक है। उसके सिवा अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो पाकिस्तान चार बार जो है विनर रह चुका है वर्ल्ड कप का, फोर टाइम्स, ठीक है। पाकिस्तान ने चार टाइम जीता है, पर इन चार में से एक बार भी इंडिया को नहीं हराया है। इंडिया फाइनल में पहुंचा ही एक बार है, और उसका भी पाकिस्तान के साथ लगा था फाइनल, तो इंडिया ने वहां पे बाजी मारी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, when is the international day of yoga celebrated? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस इंटरनेशनल लेवल पे जो योगा दिवस है वो किस दिन को मनाया जाता है? बहुत बढ़िया। और इसका सही जवाब जो दे रहे हैं दोस्त ऑप्शन ए ट्वेंटी फर्स्ट जून, हर साल में 21 जून को ये दिन जो है वो मनाया जाता है। Twenty first June is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। Question number twelfth, why what name was the country Russia known as before 1991? 1991 से पहले रूस को किस नाम से जाना जाता था? 1991 से पहले, देखिए कॉमन सेंस भी थोड़ी सी लगती है, अमेरिका आ गया, देखिए इधर यूनि यूएसए है, एमिरेट्स है, यूएई किंगडम है, यूके, ठीक है, ये तीनों तो नहीं आएंगे डेफिनेटली, ठीक है, बिकॉज ये अलग कंट्रीज हैं, ठीक है, ये तीनों अदर कंट्रीज हैं, इनके अभी भी यही नाम है। तो इसको जो रशिया है इसको किस नाम से जाना जाता था? इसको जाना जाता था union of Soviet socialist republics. Option A के साथ चल रहे सभी दोस्तों का आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे फॉलो करते हैं।
Which countries have no airports, किन देशों में हवाई अड्डे नहीं हैं? देखिए बहुत ही कॉमन से क्वेश्चंस हैं, बहुत ही कॉमन सेंस के क्वेश्चन हैं। अगर ये क्वेश्चन में भी अगर कोई दोस्त आंसर अमेरिका में दे रहा है, इंग्लैंड में दे रहा है या इंडिया में दे रहा है, तो वो बिल्कुल गलत बात है, बिकॉज उन्होंने पूछा कंट्रीज, ना कि एक पूछा है, और ये सिंगुलर है। देखिए कंट्रीज पूछा है, बहुत सारी कंट्रीज बताई हैं, मोनाको बताया है, लिechtenstein बताया है, एंडोरा बताया है, सैन मैरिनो बताया है, वेटिकन सिटी बताया है। ये हो गई कंट्रीज का ग्रुप, और ऑप्शन ए जो आपका वो बिल्कुल आंसर सही होने वाला है। Option A is the right answer. In countries में क्या एयरपोर्ट नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 15 है, which country has the largest number of volcanoes? किस देश में ज्वालामुखियों की संख्या सबसे अधिक है? वॉल्केनोज कौन सा देश है भाई? कॉमन सेंस से देखिए, रिंग ऑफ फायर देख लीजिए किस साइड पड़ता है, ठीक है, रिंग ऑफ फायर देख लीजिए, उसके किनारे पे कौन से कंट्री आते हैं, उन्हीं में से होगा कोई। और इसका जो सही जवाब है वो होगा इंडोनेशिया। इंडोनेशिया जो है इस कंट्री में सबसे ज़्यादा एक्टिव वॉल्केनोज जो हैं, ठीक है, एक्टिव वॉल्केनोज सबसे ज़्यादा, और उनकी संख्या जो है अप्रॉक्सीमेटली 13,000 है, 13,000, 13,000 के करीब करीब वहाँ पे एक्टिव वॉल्केनोज हैं, ठीक है, समझ गए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ऑप्शन ए इसका सही जवाब रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 है आपके सामने, which is the national vegetable of India? लीजिए भाई, पजल मत होइएगा, बिकॉज आपने फ्रूट सुना होगा, फ्लावर सुना होगा, ठीक है, एनिमल सुना होगा, वर्ड सुना होगा, बट ये कुछ अटपटा सा लगेगा आपको कि वेजिटेबल कहाँ से आ गया, बट वेजिटेबल भी है। बताइएगा आंसर जल्दी से, question number 16। Well done, option number A pumpkin is the right answer. Pumpkin जो है, जिसको हम कद्दू भी बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में, ठीक है, that is the national vegetable of India. Question number 16 and right answer goes with option number A, pumpkin is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, what was Air India called before the airline was nationalised? देखिए एयरलाइन को राष्ट्रीयकरण से पहले एयर इंडिया को क्या कहा जाता था, किस नाम से जाना जाता था एयर इंडिया को? और इसका आंसर जो जो भाई दे रहे हैं ऑप्शन ए टाटा एयरलाइंस करके, उनका आंसर जो है बिल्कुल सही है, टाटा एयरलाइंस के नाम से इसको जाना जाता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 और ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है। Let's move to 18। Next question है, whom did national hero Shaheed Bhagat Singh kill? राष्ट्रीय नायक शहीद भगत सिंह ने किसको मारा था भाई? शहीद भगत सिंह और राजगुरु थे साथ में, ठीक है, तब उन्होंने किसी को शूट किया था जिसकी वजह से शायद उनको फांसी का हुआ था, ठीक है, किसको मारा था इन्होंने?
Whom did national hero, किसको भगत सिंह द्वारा मारा गया था? और इसका आंसर जो है वो जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, जॉन सुंदर्स, ठीक है, अ जूनियर पुलिस ऑफिसर। एक चीज मैं और बता दूं आपको, इस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं ना, ऑप्शन ऐसे ही रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपकी आती है कॉमन सेंस की बात। देखिए दोस्तों, बिकॉज उन्होंने पूछा किसको मारा था, ठीक है। देखिए बाकी तीनों के नाम विनोद, विजय, रंजीत, देखिए ये जो नाम है ये कॉमनली सिंपल सिंपल करके दिए गए हैं, और जिस किसी नाम को आगे थोड़ा एक्सप्लेन करके बता दिया जाए ना तो समझ जाइए कि वही आंसर है। अगर आपको इन केस अगर आपको नहीं पता तो, अगर तुक्का लगाने की बारी आती है तो इन केस आपको नहीं पता तो जो ऑप्शन सबसे अलग दिखे डेफिनेटली उसके थ्रू जाइएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है 19, where did Netaji Subhash Chandra Bose establish national army? ठीक है, Indian national army. Netaji Subhash Chandra Bose ने इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना कहाँ की थी? सिंगापुर, बेंगलोर, पुणे या फिर दिल्ली में? बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी गया है ये क्वेश्चन, ठीक है, वेल डन। जिन किसी को नहीं आता दोस्तों को, ऑलमोस्ट सभी को आता होगा। सिंगापुर इसका बिल्कुल सही जवाब, option A is the right answer. इसके ऊपर एक मूवी भी है, आप चाहें तो विजिट करके देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 19 और ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल सही जवाब है, Singapore is the right answer. Next question, what is the difference between embassy और इंडिया और high court commission of India? कुछ डिफरेंस नहीं होता है, सेम होते हैं, ठीक है, नथिंग। ये भी क्वेश्चन मिसप्लेस है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21। जी हाँ भाई, अब बात आती है 5G की। अगर आपको कोई नया मोबाइल फ़ोन लेना होता है तो वो पहले देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ 5G है कि नहीं है। 4G को तो कोई देखता ही नहीं है, वो बात बात की है कि अभी तक इंडिया में 5G लॉन्च नहीं हुआ है, आया नहीं है, टॉर्च नहीं है, बट फिर भी हम फ़ोन को 5G की तरफ लेते हैं। सो आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया कि ये जो जी लिया है साथ में 5G, जी का फुल फॉर्म क्या है भाई? जी किसके लिए स्टैंड करता है? जनरेशन, जनरल, ग्रेविटी और Google. In 2G, 3G and 4G mobile internet and phone, what does G stands for? G का क्या अर्थ है इसमें? बहुत बढ़िया। और G जो है वो स्टैंड करता है जनरेशन के साथ, ठीक है, first generation, second generation, third generation, fourth generation और फिफ्थ जनरेशन। अभी फिफ्थ जनरेशन के फोन जो है वो चल रहे हैं। चलिए नेक्स्ट है ये। नेक्स्ट आपको एक चीज़ और बता दूं, अभी फिलहाल क्लासेस थोड़ी बंद थी, ठीक है, जैसे कि आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया। सो एक, अ, बैकअप चैनल बनाया है दोस्तों, प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब कीजिएगा। और बोर्ड तक का बात थी कि बोर्ड लेने का मैंने आपको स्टार्टिंग स्टार्टिंग में बोला था जब चैनल स्टार्ट किया था, तो पेमेंट वगैरह आई है यूट्यूब से, तो अभी मैंने बोर्ड ले लिया है एक, ठीक है। सो उस पर भी अभी आपको कंटेंट दिया जाएगा। और मैथ्स की क्लास जो है, जो आपको मैं बोलता था, वो मैं अभी खुद से ही स्टार्ट करूँगा। सो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये रही Instagram का आईडी और टेलीग्राम पे आपको पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। जुड़े रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर दोस्तों आप पहली बार आए हैं हमारे चैनल पे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।